Hello friends, welcome to the channel. मेरा नाम है विकास यादव और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं कि kinship क्या है। इसके साथ हम इसके टाइप्स, डिग्री और कुछ examples के थ्रू इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए चलते हैं हम अपने वीडियो की ओर और, और सबसे पहले जानते हैं कि kinship क्या है। तो kinship क्या है? Kinship एक सॉरी kinship एक मेन ऑर्गेनाइजिंग प्रिंसिपल है हमारे सोसाइटी का। ये हर सोसाइटी में पाया जाता है। ये यूनिवर्सल इन नेचर होता है। ठीक है, ये कैसा होता है? ये यूनिवर्सल इन नेचर है। हमारे सोसाइटी में बहुत सारे सोशल इंस्टीट्यूशन हैं जो स्टेबलाइज करते हैं relationship between individual and groups. उनमें से एक है kinship. ठीक है, जो पीपल होते हैं सोसाइटी में वो बाउंड टुगेदर होते हैं एक दूसरे से by various kinds of bonds. Man को हम लोग सोशल एनिमल बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि हमारा जो सोशल नेचर है वही हमें कंपेल करता है कि हम एक दूसरे से टाई अप करके रहें in one or other form of relationship. क्योंकि मैन अकेले एक सोसाइटी में अकेला नहीं रह सकता है, ना ही वो अकेले एक सोसाइटी को बना सकता है। ठीक है, हम लोग अपने बर्थ से डेथ तक हम लोग सराउंडेड रहते हैं बहुत सारे पीपल्स के थ्रू, जिनमें से कुछ होते हैं हमारे फ्रेंड्स, कुछ रिलेटिव्स, कुछ नेबर्स, कुछ स्ट्रेंजर्स भी होते हैं। लेकिन इन सब में से जो मैन जो होते हैं वो बाउंड होते हैं एक दूसरे से या तो ब्लड टाइज के थ्रू या तो मैरिज टाइज के थ्रू। तो जो बॉन्ड डेवलप होता है ब्लड या मैरिज टाइप्स के कारण, जिसके कारण पीपल बाइंड्स हो जाते हैं एक दूसरे के साथ इन ए ग्रुप, उसी को हम बोलते हैं kinship. ठीक है, तो kinship एक तरह से क्या है? ये एक तरह से वेब है। वेब किसका? सोशल रिलेशनशिप्स का। ठीक है, और ये क्या है? ये फॉर्म करता है एक important part of the lives of all human. जितने भी ह्यूमन है उसके इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है हर सोसाइटी में। ठीक है, यहाँ आपके पास रेडक्लिफ ब्राउन की एक डेफिनेशन है, इसे आप नोट भी कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं कि kinship की टाइप्स क्या क्या होती है। तो kinship को हमने दो टाइप्स में भाग किया है। पहला होता है एफिनल kinship और दूसरा होता है कंसनगिनियस kinship. तो चलिए इसे एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं एफिनल kinship. एफिनल kinship मतलब होता है कि ऐसा रिलेशनशिप जो स्टेबलाइज हो किसके कारण? मैरिज के कारण। एफिनल से आपको हमेशा याद रखना है कि kinship relationship stabilise by marriage, इसे हम कहते हैं एफिनल kinship. तो और जो भी रिलेटिव्स हमसे हमारे शादी के कारण जुड़ जाते हैं वो होते हैं एफिनल किन्स। जैसे कि सन इन लॉ हो जाते हैं, father in law, mother in law, brother in law, daughter in law, sister in law, ये सारे क्या है? ये एफिनल किन्स के एग्जाम्पल हैं। और ये क्यों होता है? जैसे कि हमें पता है कि जब शादी होती है एक लड़के और लड़की के बीच में, तो ये सिर्फ वो लड़के और लड़के के बीच के रिलेशनशिप नहीं डेवलप होता है, साथ ही साथ दो परिवार का भी रिलेशनशिप डेवलप हो जाता है। क्योंकि शादी के बाद एक आदमी सिर्फ हस्बैंड नहीं बनता है, वो साथ ही साथ देवर बन जाता है, सन इन लॉ बन जाता है, किसी का दामाद बन जाता है, ठीक है। तो ये जो रिलेशनशिप डेवलप होते हैं शादी के कारण, इसे ही हम क्या कहते हैं, एफिनल किन्स, ठीक है। अब आते हैं कंसनगिनियस kinship क्या होता है। तो जो भी किन्स रिलेटेड होते हैं एक दूसरे से ब्लड के कारण, relationship is based on blood ties, उसे हम क्या कहते हैं, कंसनगिनियस kinship. जैसे कि आपका बेटा, भाई, बहन, चाचा, ये सब क्या है, ये ब्लड रिलेशनशिप के कारण आप एक दूसरे से रिलेशनशिप में हैं, तो इसे हम कहते हैं कंसनगिनियस kinship. और तो हम कंसनगिनियस kinship में क्या बोल सकते हैं कि जो भी बॉन्ड बिटवीन पेरेंट्स हो, बिटवीन चिल्ड्रंस हो, या पेरेंट्स और चिल्ड्रन के बीच हो, या सिबलिंग्स के बीच में हो, उसे हम क्या कहते हैं, कंसनगिनियस kinship. तो आपको हमेशा याद रखना है कि एफिनल kinship मतलब क्या हो गया कि, कि मैरिज के कारण, और कंसनगिनियस kinship मतलब ब्लड रिलेशन के कारण। तो यही थी हमारे Types of Kinship. अब चलिए देखते हैं degree of Kinship. ये रही आपके सामने चार्ट degree of Kinship. तो हमने kinship को तीन डिग्री में तोड़ा हुआ है, मतलब भाग किया हुआ है। पहला होता है प्राइमरी kinship, दूसरा सेकेंडरी kinship और तीसरा टर्शियरी kinship. और इसके भी सब पार्ट होते हैं। प्राइमरी kinship में प्राइमरी कंसंग्विनल जो ब्लड के कारण हो, और प्राइमरी एफिनल जो मैरिज के कारण हो। आपको हमेशा दिमाग में रखना है कि एफिनल मतलब मैरिज, कंसंग्विनल मतलब ब्लड रिलेशन। सेकेंडरी kinship में भी दो, सेकेंडरी कंसंग्विनल और सेकेंडरी एफिनल। टर्शियरी kinship के अंदर भी दो, टर्शियरी कंसंग्विनल और टर्शियरी एफिनल। अब चलिए देखते हैं कि ये होता क्या है कि प्राइमरी kinship क्या है भाई, सेकेंडरी kinship क्या है, टर्शियरी kinship क्या है, इसे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि प्राइमरी किन्स क्या होते हैं। तो प्राइमरी किन्स मतलब क्या होता है, जो आपसे डायरेक्टली रिलेटेड हो, उसे हम कहते हैं primary kins. People who are directly related to each other are known as primary kins. और टोटल कितने प्राइमरी किन्स है, एट प्राइमरी किन्स है। उसमें कौन कौन से आते हैं, जैसे हस्बैंड वाइफ हो गए, ये डायरेक्ट रिलेशन है कि हस्बैंड और वाइफ का डायरेक्ट रिलेशन। फादर और सन का, मदर और सन का, फादर और डॉटर का, मदर और डॉटर का, यंगर ब्रदर और एल्डर ब्रदर के बीच, यंगर सिस्टर और एल्डर सिस्टर के बीच, ब्रदर सिस्टर के बीच। तो ये सारे रिलेशन क्या है, ये आप डायरेक्टली रिलेटेड है। तो इस तरह के रिलेशन को आप बोलते हैं प्राइमरी किन्स। अब उसमें भी दो पार्ट थे, एक प्राइमरी कंसंग्विनल kinship और प्राइमरी एफिनल kinship. तो प्राइमरी कंसंग्विनल kinship मतलब क्या हो गया कि प्राइमरी कंसंग्विनल kinship मतलब क्या कि ऐसे किन जो आपसे रिलेटेड हो बाय बर्थ, और कैसे रिलेटेड हो, डायरेक्टली रिलेटेड हो, ठीक है। तो relationship between parents and children, between siblings, ये क्या होता है, primary kinship. Primary affinal kinship क्या होता है कि इसमें भी आप क्या होता है, डायरेक्टली रिलेशनशिप होता है जो आप डेवलप करते हैं किसके कारण, मैरिज के कारण। तो हमारे पास एक ही है डायरेक्ट एफिनल kinship, और वो क्या होता है, वो जो होता है हस्बैंड और वाइफ के बीच में रिलेशन। यही एक डायरेक्ट रिलेशनशिप है जिसे हम प्राइमरी एफिनल kinship कहते हैं। तो only direct affinal kinship is relationship between husband and wife. चलिए इसे हम इस diagram की मदद से समझते हैं। मान लीजिए आप ये हैं, ठीक है, तो आप अपने आप को रखिए यहाँ पे और आप सोचिए कि आपसे डायरेक्टली रिलेशन में कौन-कौन है। आपकी मम्मी, आपके पापा, आपका भाई, आपकी बहन, आपका बेटा, आपकी बेटी और आपके वाइफ। और अगर आप लड़की हैं तो आप यहाँ हस्बैंड रख लीजिए, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये आपके डायरेक्ट रिलेशनशिप में आ गए, ठीक है। तो इसमें से क्या हो गया कि आपके ब्लड रिलेशनशिप में कौन-कौन आ गए। ब्लड रिलेशन में आपके बेटा, बेटी, भाई, बहन, फादर, मदर, ये सारे आ गए आपके ब्लड रिलेशनशिप में। तो इसे हम क्या कहते हैं, प्राइमरी कंसंगिनियल Kinship, ठीक है। और उसके बाद आप और आपके वाइफ के बीच का रिलेशन, ये किसके कारण हुआ, ये मैरिज के कारण हुआ। तो इसे हम क्या कहेंगे, प्राइमरी एफिनल Kinship, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्राइमरी एफिनल Kinship. और ये एकलौता डायरेक्ट रिलेशन है, मतलब प्राइमरी एफिनल Kinship का एक ही एग्जाम्पल है, वो है हस्बैंड और वाइफ के बीच में। तो मुझे लगता है कि आपको प्राइमरी Kinship समझ आ गया कि आपको अपने आप को रखना है और आपसे डायरेक्ट रिलेशन में कौन है उन्हें देखना है। अब चलिए देखते हैं सेकेंडरी किन्स क्या होता है। तो सेकेंडरी किन्स का मतलब क्या हो गया कि दूसरा लेवल, जैसे डायरेक्ट रिलेशन पहला लेवल हो गया तो सेकेंडरी किन्स मतलब दूसरा लेवल। तो इसे हम क्या कह सकते हैं कि प्राइमरी किन के भी जो प्राइमरी किन है, जो आपके प्राइमरी किन होंगे उनके भी तो कोई प्राइमरी किन होंगे, तो वही आपके सेकेंडरी किन हो जाएंगे। तो ऐसा रिलेशनशिप जो डायरेक्टली रिलेटेड हो आपके प्राइमरी किन से, वो आपका सेकेंडरी किन बन जाएगा। तो हमारे न्यूक्लियर फैमिली के आउटसाइड में total 33 types of secondary relation available है। अब देखते हैं कि सेकेंडरी कंसंग्यूनल Kinship क्या हो गया। तो प्राइमरी कंसंग्यूनल क्या था कि आपसे जो डायरेक्टली ब्लड से रिलेटेड हो, तो सेकेंडरी में भी क्या हो गया, आपसे डायरेक्टली जो ब्लड में रिलेटेड हो उनसे भी जो डायरेक्टली ब्लड में रिलेटेड हो। तो इसका मतलब क्या हो गया, प्राइमरी कंसंग्यूनल किन्स के भी प्राइमरी कंसंग्यूनल किन्स, वो आपके क्या हो गए, सेकेंडरी कंसंग्यूनल किन्स, ठीक है। उसी तरह सेकेंडरी एफिनल किन्स क्या हो गए कि आपके जो प्राइमरी एफिनल किन्स थे उसके भी प्राइमरी किन्स, मतलब मान लीजिए आप थे तो आपकी प्राइमरी एफिनल किन्स कौन थी, आपकी वाइफ, तो उनकी भी कोई प्राइमरी हो गई, जैसे उनके मम्मी पापा भाई बहन, ठीक है, तो वो हो गए आपके सेकेंडरी एफिनल Kinship. तो रिलेशनशिप जो होगा इंडिविजुअल, जैसे आप, आपके sister in law, brother in law, parent in law के बीच में जो रिलेशनशिप होगा वो आपके हो गए सेकेंडरी एफिनल Kinship. चलिए इसे भी हम diagram से समझते हैं तो आपको क्लैरिटी और आ जाएगी।
तो यहाँ देखिए, ये बॉक्स के अंदर आपको पता है कि ये आपके थे प्राइमरी किन्स। अब देखिए वाइफ के वाइफ के प्राइमरी किन्स कौन कौन गए? वाइफ के मदर, फादर, ब्रदर, सिस्टर, ठीक है। वाइफ का बेटा मत बोलिएगा, वो आपके प्राइमरी ही हो गए, ठीक है। उसी तरह आपके फादर के प्राइमरी किन्स कौन कौन हो गए? फादर के मदर मतलब आपके ग्रैंड मदर, ग्रैंड फादर, फादर के ब्रदर मतलब आपके अंकल, फादर के सिस्टर, सिस्टर मतलब आपकी मौसी, ठीक है। उसी तरह ये भी हैं आपके मदर के प्राइमरी। तो सेकेंडरी किन्स का मतलब क्या हो गया? तो सेकेंडरी किन्स का मतलब क्या हो गया कि आपके प्राइमरी, जैसे मान लीजिए आपके प्राइमरी ये, आपके प्राइमरी ये और आपके वाइफ के प्राइमरी ये, ठीक है। तो सेकेंडरी का मतलब क्या हो गया कि आपके प्राइमरी का भी प्राइमरी, ये आपका क्या हो गया डायरेक्टली आपका सेकेंडरी किन्स हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे रिलेशन जो हुआ था आपके प्राइमरी किन्स के, ये कहाँ था? ये आपके प्राइमरी एफिनल थे। इसका मतलब ये क्या हो गए आपके, ये आपके हो गए सेकेंडरी एफिनल्स Kinship, ठीक है। ये आपको समझ आ गया होगा। उसी तरह अगर हम कंसिंग्यूनल का एग्जाम्पल लें तो आपके प्राइमरी कंसिंग्यूनल आपके फादर, और फादर के भी प्राइमरी कंसिंग्यूनल आपके फादर के मदर, फादर, ब्रदर, सिस्टर, ये आपके क्या हो गए डायरेक्टली, ये आपके हो गए सेकेंडरी कंसिंग्यूनल किन्स, ठीक है। तो आपको समझ आ गया होगा कि इधर जो हाईलाइटेड में है ये आपके सेकेंडरी सेकेंडरी किन्स है, जिसमें से ये हो गए आपके एफिनल्स और बाकी हो गए आपके कंसिंग्यूनल, ठीक है। तो मैं ऐसा करता हूँ आपको सेकेंडरी किन्स भी समझ आ गया होगा। अब चलिए देखते हैं टर्शियरी किन्स। टर्शियरी किन्स का मतलब क्या होता है कि it refers to secondary kins of our primary kin. जो आपके प्राइमरी किन होंगे उनके जो सेकेंडरी किन होंगे उसे हम कहते हैं टर्शियरी किन। जैसे कि आपका वाइफ, आपकी वाइफ आपकी प्राइमरी हो गई, उनके सेकेंडरी क्या होगा, जैसे उनका भाई का बेटा, ठीक है। तो आपके वाइफ का भाई का बेटा आपका टर्शियरी किन हो गया। टर्शियरी किन को भी हमने दो में तोड़ा हुआ है, टर्शियरी कंसेंग्यूनल Kinship और टर्शियरी एफिनल Kinship. अब इसमें वर्डिंग का प्ले होता है कि वर्ड में बहुत जन कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसमें बहुत तरह से हम बोल सकते हैं कि जो टर्म यूज़ करते हैं, जैसे मैंने अभी बोला कि आपके प्राइमरी का सेकेंडरी, उसी तरह हम बोल सकते हैं कि आपके प्राइमरी कंसेंग्यूनल किन्स के भी प्राइमरी किन्स के भी प्राइमरी किन्स को हम क्या बोलते हैं, आपके टर्शियरी कंसेंग्यूनल किन्स, मतलब आपको अपने से थर्ड लेवल देखना है, ठीक है। तो आपके थर्ड लेवल में कौन हो गए, आपके फर्स्ट लेवल में मान लीजिए आपके पापा हैं, आपके सेकंड लेवल में आपके दादाजी आए, तो उनसे भी ऊपर आपके परदादाजी आएंगे, तो या आपके ग्रेट ग्रैंड चिल्ड्रन आएंगे, तो ये आपके हो गए टर्शियरी कंसेंग्यूनल Kinship. कंसेंग्यूनल में आपको बस हमेशा याद रखना है कि आपके ब्लड रिलेशन के थ्रू थर्ड लेवल देखना है। उसी तरह टर्शियरी एफिनल Kinship में हम क्या बोल सकते हैं कि प्राइमरी एफिनल किन्स के भी प्राइमरी किन्स के भी प्राइमरी किन्स, या इसे हम दूसरा तरीका से क्या कह सकते हैं कि आपके प्राइमरी के सेकेंडरी या आपके सेकेंडरी के प्राइमरी, इस तरह भी हम बोल सकते हैं। तो बस आपको याद क्या रखना है कि कंसेंगुइनल में आपको ब्लड के थ्रू थर्ड लेवल देखना है तो वो हो गया आपके टर्सरी कंसेंगुइनल Kinship, और मैरिज के थ्रू थर्ड लेवल देखिएगा तो वो आपके हो गए टर्सरी एफिनल Kinship. चलिए इसे भी हम उसी तरह diagram में समझ लेते हैं। तो ये रही, ये आपके हो गए प्राइमरी एफिनल किन्स, ये प्राइमरी के प्राइमरी मतलब ये आपके सेकेंडरी, और ये प्राइमरी के प्राइमरी के भी प्राइमरी, जैसे वाइफ, वाइफ के मदर आपके सेकेंडरी, और इनके प्राइमरी कौन हो गए, वाइफ के मदर के मदर, फादर, ब्रदर, सिस्टर, ये सारे, ठीक है। तो ये हो गया आपके टर्सरी। अब इसी ही जो वहाँ पे वर्ड्स यूज हुए थे वो क्या हुए थे, इसे हम किस तरह से बोल सकते हैं। पहला तरीका, आपके प्राइमरी के प्राइमरी के प्राइमरी, ये आपके क्या हो गए, टर्सरी, ठीक है। एक तरीका ये हो गया बोलने का। दूसरा तरीका क्या हो गया, आपके प्राइमरी के सेकेंडरी, आपके प्राइमरी के ये सेकेंडरी है, ये आपके क्या हो गए, टर्शियरी, ठीक है। और इसे किस तरीका से बोल सकते हैं, आपके सेकेंडरी के भी प्राइमरी, ये आपके क्या हो गए, टर्शियरी। तो देखिए बोलने का तरीका अलग-अलग है, लेकिन आप पहुंचेंगे वही जगह, आपको थर्ड लेवल में पहुंचना है। अब इसमें क्या था कि अगर आप मैरिज के थ्रू जा रहे हैं तो ये आपके हो गए टर्सरी एफिनल स्किन्स, अगर आप ब्लड रिलेशन के थ्रू यहाँ तक पहुँचे हैं तो ये आपके हो गए टर्सरी कंसेंगुइनल Kinship. तो ये था आपका Kinship, ठीक है। तो अब मैं आशा करता हूँ कि आपको Kinship समझ आ गया होगा कि Kinship क्या है, Kinship के टाइप्स क्या है और इनकी डिग्री क्या है, और आपको जो टर्म्स कंफ्यूज करते होंगे वो भी आपको समझ आ गए होंगे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि शेयर करने से नॉलेज बढ़ती है। सब्सक्राइब कर ले चैनल को ताकि आपको इस तरह के वीडियो जब भी मैं लाऊं तो आपको पता चले। और सबसे ज़रूरी, अगर आपको जेन्युइनली लगता है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो आप कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताएं, ताकि मुझे भी इंकरेजमेंट मिले और मैं इस तरह के वीडियो आपके लिए लाता रहूं। साथ ही साथ आप मुझे वेरियस Social Media में भी कांटेक्ट कर सकते हैं, जैसे आप Telegram में, Instagram में, या आप मुझे मेल भी कर सकते हैं अगर आपकी कोई क्वेरी है, ठीक है। और इन सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।